अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top smarties drama serial Shiddat. Sultan ने जो असरा को रात तीन बजे जगाकर खाना बनवाया और फिर असरा की नींद डिस्टर्ब हो गई, तभी तो वो सुबह के वक्त जल्दी नहीं उठ पाई। सुल्तान को ऑफिस जाना था, ऑफिस के लिए तैयार हो रहा था कि असरा लेट उठी तो सुल्तान उसी पर गुस्सा करने लगा, क्या तुम्हें मालूम नहीं कि मेरे ऑफिस का क्या टाइम है? अभी तुमने मेरे लिए नाश्ता भी बनाना है, कितना सोती हो तुम, कितनी लापरवाह हो तुम। तो असरा भी कहने लगी, रात को लेट सोई थी ना, वो आपके लिए खाना बनाया था, उसके बाद कितनी लेट हो गई थी, इसलिए तो लेट आंख खुली, मैं कर देती हूँ आपके सारे काम। आगे बढ़कर असरा जल्दी से उस सुल्तान को कोट पहनाने लगी तो सुल्तान असरा को झटक देता है, लीव it, छोड़ दो मुझे, एक छोटा सा काम किया तुमने मेरे लिए, रात को उठकर खाना बनाया तो देखो ताना मार दिया, मैं और भला क्या काम करवाऊंगा तुमसे। असरा तो सिर्फ सुल्तान की तरफ देखती रही, नहीं मैं ताना नहीं मार रही, एक छोटी सी बात की है बस। लेकिन सुल्तान तो जैसे असरा की ज़बान ही पकड़ लेता है, उसे कोई बात करने का हक देता ही नहीं। ऐसे इंसान के साथ जीना बहुत मुश्किल हो जाता है। अब हाला भी नोट करने लगी है कि असरा चुप चुप रहती है, ज़रा उदास सी रहती है, इसलिए कहने लगी, भाई के साथ गुजारा करना मुश्किल है ना, मैं जानती हूँ असरा, कंप्रोमाइज़ सिर्फ तुम करती हो, भाई तो किसी बात पर कंप्रोमाइज़ नहीं करते। लेकिन असरा सुल्तान पर पर्दा डालते हुए कहने लगी, नहीं ऐसी कोई बात नहीं, वो गुस्से के थोड़े तेज़ हैं लेकिन दिल के बहुत अच्छे हैं। जिस पर हाला कहने लगी, भाई है मेरा वो, जानती हूँ मैं, और ये बात मुझे बहुत बुरी लगती है, टिपिकल सी माशरती औरतें जब ये बात करती हैं, गुस्से का तेज़ है लेकिन दिल का बहुत अच्छा है। असरा ऐसी तो नहीं थी तुम, तुम तो बहुत मैच्योर थी, लेकिन भाई के साथ तुम गुजारा कैसे कर रही हो। असरा जो कि सुल्तान से शादी करके वाकई पछता रही है, क्योंकि शादी के बाद ही तो सुल्तान की हकीकतें उस पर खुली, लेकिन आखिर अब क्या हो सकता है, अब तो सिर्फ सुल्तान के साथ ही उसे गुजारा करना है। सरवत जहान जो कि अपनी दोस्तों के साथ डिनर पर आई थी और यहाँ पर वो सुल्तान की असलियत अपनी ही आंखों से देख लेती है। वो सुल्तान को किसी लड़की के साथ देखती है जो कि काफ़ी एक दूसरे के क्लोज थे। सुल्तान तो उस लड़की से ऐसे मोहब्बत से बात कर रहा था जैसे उसकी बीवी वही हो। सरवत बेगम ये सब कुछ देखकर बहुत हैरान हो जाती है। अब उसे एहसास होगा कि असरा जो झगड़ कर उसके घर आई थी तो असरा को वापस भेजने का फैसला शायद उसका जल्दबाजी का था, गलत था, क्योंकि सुल्तान जैसे इंसान के साथ ज़िंदगी गुजारना तो बहुत मुश्किल है। सरवत बेगम पर भी सुल्तान की सारी हकीकतें आहिस्ता ही आहिस्ता खुलती जाएंगी, लेकिन आखिरकार अब क्या हो सकता है।
असरा को तो सुल्तान के साथ ही जीना है, जो कि उसका अपना फैसला था। फ्रेंड्स, इस ड्रामे के थ्रू बहुत ज़बरदस्त लेसन दिया गया कि कभी भी किसी को जानने में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। ख़ास तौर पर जब किसी से शादी करनी हो तो फर्स्ट साइट लव बहुत ही महंगा सौदा पड़ता है। जिसके साथ ज़िंदगी गुजारनी हो उसे पहले परख लेना चाहिए, वरना सारी ज़िंदगी अजियत से ही गुजरती है, जैसे असरा की गुजर रही है, जो कि काफ़ी पछता रही है सुल्तान से शादी के बाद। लेकिन अब पछताए क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत।